जनपत पिली भीत की कोतवाली जहानाबाद शेत्र के चर्चित गाउं जगदीशपुर में आज फूल सिंग पुत्र लाखन सिंग का संदिग्द परिसितियों के चलते घर में ही शव मिलने की सूचना कोतवाली जहानाबाद पुलिस को मिली है जिस पर कोतवाली जहानाबाद प्रभारी निरिक्षक केके वर्मा फुलिस बल के साथ मौके पर पहुचे तथा घटना से संबंदित जानकारी जुटा कर हुए मृतक फूल सिंग के शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए पिली भीत भीज दिया है वही मीडिया को जानकारी देते हुए मृतक फूल सिंग के पिता लाखन सिंग ने बताया है फूल सिंग की शादी गाओं में ही नीतू नामक लड़की से एक वर्ष पहले हुई थी शादी से पहले फूल सिंग और नीतू में प्रेम संबंद थे जिस वज़े से एक दो बार थाना दरबार भी हुआ था वहीं दोनों के नामानने पर दोनों और के परिजनों के द्वारा फूल सिंग और नीतू की शादी करा दी थी लाखन सिंग ने आरोप लगाते हुए बताया कि पुत्र वधु नीतु के परिजनों ने मेरे पुत्र फूल सिंग की हत्या कर शव घर में ही लटका दिया है वहीं फूल सिंग की पत्नी ने मीडिया को जानकारी देते हुए कहा कि वह भईया दूज पर अपनी मा के राजी खुशी से आई थी मेरे ससुर जमीन बेच रहे थे और करजा ले रहे थे जिस वजह से लड़ाई जगड़ा हो रहा था इसी वजह से उन्होंने मेरे पती फूल सिंग को मार कर घर में लटका दिया और आरोप हम पर लगा रहे हैं इस घटना से पूरे गाउं में अफरातफरी का महौल बना हुआ है ग्रामवासी तरहे तरहे की बाते लोग कर रहे हैं खास बात ये रही फूल सिंग की मौत की खबर सुबह 10 बजे गाउं में हो गई थी मगर पुलिस को लाखन सिंग के द्वारा लग भग एक बजे के समय सूचित किया गया है जबकि फूल सिंग के फिता लाखन सिंग का कहना है कि मेरा पुत्र फूल सिंग फासी पर लटका हुआ था वही खास बात ये रही है लाखन सिंग और उनके परिजनों ने पुलिस को सूचित किये बिना फूल सिंग के शव को लोहे के पाइप से उतार कर दूसरे कमरे में ले जा कर रख दिया था जब पुलिस मौके पर पहुची तो फूल सिंग का शव जमीन पर पड़ा हुआ पाया गया है वही गाओं में भी तरहे तरहे की चर्चाएं हैं फिलहाल पुलिस मृतक फूल सिंग के शव को पोस्ट मार्टम के लिए बेज कर पोस्ट मार्टम का इंतजार कर रही है अगल देखे और निकलते हुए निकलते हो तो फिर बच्छो और तो अजिए गटना गटी है यहां पर लटका में मरा गया लटका खतम हो गया बची किस तरह खतम हुआ है लगन जिनका किस तरह खतम हुआ है पनेट आप अधि भी कि दल का कि तो यह प्रताब कौन है उनके अचह तो उनने उनको मार दिया है जी किस तरह खति किस तरह म corr यह उनको अच्छा तो इनके सोचोन नहीं को मार दिया है कौन कौन लोग है तिर चार लोग है क्या क्या नाम है इनकी जो आपके बेटे खतम हुए फोल सिंग इनकी पत्नी का क्या नाम है नितू इनकी साधी कब हुई थी चांष ज़े क्या या कि परिवारों के मरजी लंदें किस तॐत है आपके बेटें ने साधी किस तरह की थी इस लगी से पहले सामदी के बारा उन्हें पर जबर्जा मैंने गाहँ वालों सभी का मैं तो कुछ भी लगती गई अर्दादी मेरे घर में अर्रागे में भी लगती और जिनने मैंने फूल पर बढ़ा मैंने बुड़ा बेजान पर बाद में चल्दी परतिर बहुत गारा थे बहुत बुड़ित रिकाद में लड़का है लड़के के लड़के हैं इनकी साधी कुतना समय होगी है एक साथ तो कोई बच्चा बगार है इनका जी कोई नहीं पूल दिंगी पत्री कहा है इस समय कहा है चाहिए कर बच्च आ है कारभाई हो रही है क्या नामें तुमारा है परताब जी कहां करेने बाले हैं जग्दीश पूर्थाना कॉंचा है और जेला आपके गाउं आज जग्दीश्पूर में फूल नामक के शन्यग परस्दिशित एसका तो क्या चाहते हैं इस मामले में कैसे इसने इधर हमारी ड़की आई दूज़ा का इस फूल सिंग आपके कौन है अपके अच्छा और लड़के के कहना में अपकी जिससाधी हुई है तो कैसे क्या हो गया है ने को कि उनका आरूप है कि आप लोगों ने उनकी हत्या की अज़ आपके आपके अच्छान आपके अच्छा फूल सिंगे पिता कि आप लोगों ने आपके लड़कों ने उनको मार दिया इसको और लटका दिया इसमें क्या अचाना चाहते हैं अब इसमें कोई दोष्म का आए सब्सक्राइब अगर हम पूर देते या कुछ करते तो हमारा दूस है तो आपका क्या नाम है क्या नाम बेटा तुमारा नीटू फूल सिंग तुमारे कौन थे हैं पती तो इन्हों ने इसा कांड़ क्यों किया है यह बता ना है हम अपने माइक क अधिया से बताई जारी आए अगे तैपासी लटकाए तहीं है किन्हें लटकाई थी लटकाई हो है कि तुम कफ से आई हो यहां पर तो आप खुशी-खुशी आई थी लड़की जगल के आई थी खुशी-खुशी आए तो आज फूल सिंग ने क्या किया है यह है और मैं ग जलागे गया तो अदिनके पहले अधियर हो इस इन्हों आप आप आलेकर्स लगाई थी क्या फासी लग पताई जारी pre surplus लाइटार दो रहत तो तोमlor nessa day कि तरह से होई थी कितनी समय होए सदी in को तुमlori किस तरह सदी की हैं आपने अरेंज सब लोग मर्जी से की ती या आप क्रेम विभा किया था तो कोई लडाई जगला होता था हम लोगों के बीच में कभी परिवार के बीच में कर लिए थे यह फूल सिंग तीन भाई थे यह बड़े थे छोटे सबसे बड़े थे